Hello everyone, welcome to my YouTube channel Unique Master Classes. आज की वीडियो में हम बात करेंगे JKSSB VLW GK mock test. ये हमारे पास थर्ड मॉक टेस्ट होने वाला है, लेकिन आज का जो मॉक टेस्ट है उसमें मैंने 24 क्वेश्चन लिए हैं जो सभी सेक्शन से होंगे। ठीक है, इस मॉक टेस्ट को आपने लेना है कि ये किस्म का जीके है और इसके जो पेपर होगा वो इसी तरह का क्वेश्चन पेपर होगा और आप इसमें कितने मार्क्स ऑब्टेन कर रहे हो। ठीक है, अगर आप मार्क्स ले रहे हो 17 से अबोव तो इसका मतलब आपकी प्रिपरेशन बहुत अच्छी चल रही है और आपके मार्क्स अच्छे आने वाले हैं। ठीक है, अगर आपने चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें और टेलीग्राम पे नहीं है तो टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लें और चैनल को सब्सक्राइब करना ज़रूरी है क्योंकि आपको जो भी मैं डेली वीडियो डालूंगा वो आपको यहाँ पे मिलती रहेगी। और व्हाट्सएप ग्रुप नहीं ज्वाइन किया हुआ तो पीडीएफ के लिए व्हाट्सएप ग्रुप को भी ज्वाइन कर ले, दोनों का लिंक मैं कमेंट बॉक्स में दे दूंगा। ओके, और आपने अपने मार्क्स जो हैं वो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताने हैं कि आपने इस मॉक टेस्ट में कितने मार्क्स लाए हैं। ओके, डेली ऐसी वीडियोस लाई जाएंगी, हम अपना टाइम वेस्ट ना करते हुए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। ओके, तो आज का पहला क्वेश्चन है, who was popularly known as Colonel Sahib के कर्नल साहिब के नाम से कौन जाना जाता है? गुलाब सिंह जाने जाते हैं, दीवान मोतीराम या आगा खान या मियाँ सिंह। ये पॉपुलरली है यहाँ पे, तो क्या आंसर होगा? आंसर चूज़ कीजिएगा। तो आपने आंसर चूज़ कर लिया होगा, तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन डी, मियाँ सिंह। ठीक है, मियाँ सिंह को ही कर्नल साहिब कहा जाता है। ठीक है, ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन रहा है। और इसमें एक बात याद रखना, ये क्या थे, अगर इनके बारे में हम कुछ और बातें करें तो ये सिख गवर्नर रहे हैं। ठीक है, सिख गवर्नर रहे हैं, ये इंपॉर्टेंट है। कब से कब तक? कश्मीर के 1834 से लेकर ये हमारे पास 1841 तक क्या रहे हैं, सिख गवर्नर रहे हैं। ये पॉइंट याद रख लेना। और बहुत सारे मिलिट्री ऑपरेशंस में इन्होंने महाराजा रंजीत सिंह के साथ जो है ये रहे हैं। और एक बात ये भी याद रखना, जो वाल्टर लॉरेंस हैं, सर वाल्टर लॉरेंस, जिन्होंने वैली ऑफ कश्मीर पब्लिश की थी, कब की थी ये डेट आपको पता होनी चाहिए, 1895 में। वो उसमें ये लिखते हैं कि जो हमारे पास 1833 में उन्होंने ये बताया कि हमारे पास जो 1833 में कर्नल मियाँ सिंह क्या थे, वो ये कहते हैं कि ये best of all Sikh governor थे। ठीक है, जो केम टू कश्मीर आए थे। ठीक, ये इंपॉर्टेंट होगी जो आपके लिए याद रखने की बातें हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, department of agriculture was established by, जो डिपार्टमेंट ऑफ एग्रीकल्चर है ये किसने एस्टेब्लिश किया था? महाराजा गुलाब सिंह, महाराजा रणबीर सिंह, महाराजा प्रताप सिंह, महाराजा हरि सिंह। तो क्या आंसर दोगे आप इसका? चूज़ कीजिएगा इसका आंसर।
तो आपने इसका आंसर चूज़ कर लिया होगा, तो राइट आंसर इसका क्या होगा? ऑप्शन आपके सामने थे, आपने आंसर अच्छे से चूज़ किया होगा। तो जब हम बात करते हैं इस क्वेश्चन के बारे में तो इसका राइट आंसर होने वाला है हमारे पास महाराजा प्रताप सिंह, ठीक है। ये इंपॉर्टेंट बात है, याद रख लेना कि जो हमारे पास इस्टेब्लिश किया था एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट, एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट जो था वो हमारे पास किसने किया था? महाराजा प्रताप सिंह ने किया था और ऑप्शन इसका सी राइट आंसर होगा। और महाराजा प्रताप सिंह के बारे में हमने क्या जानना है, अगर इनके बारे में बात करें तो ये जो है ये हमारे पास इंपॉर्टेंट इसलिए भी हो जाते हैं कि ये थर्ड डोगरा रूलर थे जम्मू कश्मीर के, ये बात याद रखना, ठीक है, इंपॉर्टेंट होगी। और इनके बारे में ये याद रखना, ये क्या थे? लॉन्गेस्ट सर्विंग रूलर थे अमोंग डोगरा एम्परर्स। अगर क्वेश्चन आ जाए लॉन्गेस्ट सर्विंग रूलर्स अमोंग किसके, डोगरा रूलर्स के, तो ये महाराजा प्रताप सिंह होंगे। और इनके बारे में अगर मैं कुछ बातें आपको बताऊं तो इम्पॉर्टेंट ये भी हो सकता है कि ये पैदा कब हुए, जुलाई अठारह अठारह सौ अड़तालीस में, कहाँ पे हुए? Reasi district of J and K में हुए थे, ठीक है। रियासी डिस्ट्रिक्ट पता है आप सबको, ये इंपॉर्टेंट है। वहाँ पे भीमगढ़ फोर्ट है, ये भी आपको पता होना चाहिए। और एक चीज़ याद रखना कि जो हमारे पास महाराजा प्रताप सिंह हैं, इनके दौर में क्या हुआ, हमारे पास जो झेलम वैली कार्ट रोड थी, झेलम वैली कार्ट रोड, वो भी इम्पॉर्टेंट है। वो यहाँ पे जो है माउंटेन रोड थी वर्ल्ड की, जो कहोला से बारामूला तक चली थी। कहाँ से? कहोला से बारामूला तक, ये भी याद रख लेना, ठीक है, इंपॉर्टेंट होगी। वो कंप्लीटेड हुई थी अठारह सौ नवानवे में, ठीक है, ये इंपॉर्टेंट होगा, महाराजा प्रताप सिंह के दौर में ये सब हुआ था, ठीक है। और ये याद रखना कि ये एक पहली मेजर इनिशिएटिव था रोड कनेक्टिविटी के लिए, फर्स्ट याद रखना। और एक बात और याद रखना जो इंपॉर्टेंट है इनके बारे में, अठारह सौ सत्तानवे में क्या होता है, ये एक्सटेंड हो जाती है श्रीनगर में, श्रीनगर तक, और बनिहाल जो हमारे पास कार्ट रोड है ये कनेक्ट करती थी जम्मू को श्रीनगर के साथ, ठीक है। और ये कब ओपन हुई पब्लिक के लिए, ये भी याद रखना, ओपन इन 1922, ठीक है, ये भी याद रखना, डेट इंपॉर्टेंट होगी, 1922 में ये ओपन की गई थी। मैं थोड़ा डिटेल में इसलिए बता रहा हूँ, काफ़ी चीज़ें आपकी क्लियर हो जाएंगी साथ साथ, ठीक है। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट बातें थी। और कुछ बात अगर हम करें तो हमारे पास जो इनका एक इंटरेस्ट था कि जो हमारे पास कनेक्ट करना है किसको, श्रीनगर को रेल के साथ, और सर्वे कंप्लीटेड हुआ था इनके दौर में। फिर आपको पता ही है जम्मू से जो लिंक्ड हुई थी सियालकोट तक रेल, वो कब हुई, ये आपको डेट याद रखनी है, वो क्वेश्चन पूछा गया है, हमने लास्ट वीडियो में डिस्कस किया था, तो ये इंपॉर्टेंट है। और महाराजा ने अठारह सौ सतासी में एक इंपॉर्टेंट और चीज़ याद रखना आर्डर दिया था लैंड सेटलमेंट का, ठीक है, ये भी इंपॉर्टेंट होगा। और ये याद रखना उसमें जो शेयर था एग्रीकल्चर प्रोड्यूस का, जिस वहाँ पे लैंड सेटलमेंट में जो भी एग्रीकल्चरिस्ट होते थे, जो कोई चीज़ उगाते थे वहाँ पे, तो उसका वो फिक्स्ड करते थे वन बाई थर्ड। ये भी इंपॉर्टेंट होगा, हो सकता है पूछा जाए, ठीक है। जो ग्रास उसमें से प्रोड्यूस होगा उसका वन बाई थर्ड देना पड़ता था। और याद रखना, और रेवेन्यू जो होता था वो कलेक्टेड करते थे कैश में, ये आपको पता होना चाहिए, ठीक है। तो ये इंपॉर्टेंट कुछ चीज़ें हैं। और उन्नीस सौ उनतीस में ये एक बात याद रखना, 1929 में क्या होता है, number of cooperative credit societies जो थी इन स्टेट में वो हमारे पास यहाँ पे बढ़ गई थी 1100 से लेकर एक मेंबरशिप ऑफ 27,500 तक। ये इंपॉर्टेंट हो सकता है। और ये enabled farmers to untangle from the clutches of usuraries यानी मनी लेंडर्स। और ये याद रखना एज अ सोशल रिफॉर्म के तौर पर इंपॉर्टेंट होगा, जो बैगर थे ना, beggar in its more objectionable form was abolished, और बैगर सिस्टम अबोलिश्ड किया गया था, ये याद रख लेना, ये इंपॉर्टेंट होगा, ठीक है। और अगर हम बात करें तो जे एंड के आपको पता ही है रीच किसमें है, फॉरेस्ट रिसोर्सेज में। और इम्पॉर्टेंट ये है कि हमारे पास ये इतने अच्छे रूलर थे कि हमारे पास इन्होंने क्या किया, हमारे पास एस्टेब्लिश किया फॉरेस्ट डिपार्टमेंट, ओके। और उस क्योंकि यहाँ पे आपको पता ही है फॉरेस्ट रिसोर्सेज अच्छे थे, और पहले ही साल it gave a surplus revenue of two and half lakh जो इन्होंने अपने यहाँ पे फॉरेस्ट डिपार्टमेंट यहाँ पे एस्टेब्लिश किया था, ठीक है। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट बातें थी जो आपने याद रख लेनी है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। Which are the following committee suggested incorporating fundamental duties in the Indian constitutions? Question number third ये कह रहा है कि इनमें से कौन सी कमेटी सजेस्ट करती है इनकॉर्पोरेटिंग फंडामेंटल ड्यूटीज़ जो है इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन में। ऑप्शन है Malhotra committee, Raghavan committee, Swaran Singh committee या फिर नारसिम्हन कमेटी। तो क्या राइट आंसर होगा, ये याद रखना है आपने। जो फंडामेंटल ड्यूटीज़ हैं इनके बारे में आपको पता होना चाहिए, और फंडामेंटल ड्यूटीज़ के बारे में ये पूछा गया है कि इनमें से कौन सी कमेटी जो थी उसके थ्रू जो फंडामेंटल ड्यूटीज़ हैं वो हमारे पास कहाँ पे लाई गई, यहाँ पे कॉन्स्टिट्यूशन में लाई गई। तो क्या होगा इंपॉर्टेंट बताओ, फंडामेंटल ड्यूटीज़ के बारे में पूछा गया तो ऑप्शन थर्ड इसका राइट आंसर है Swaran Singh committee. Okay, Swaran Singh committee जो है वो हमारे पास इसके साथ डील करती है, ठीक है, ये इंपॉर्टेंट होगा। और फंडामेंटल ड्यूटीज़ का आप सबको पता ही है, फंडामेंटल ड्यूटीज़ कितनी है ये आपको पता होना चाहिए। जो हमारे पास फंडामेंटल ड्यूटीज़ हैं वो कितनी है टोटल, फंडामेंटल ड्यूटीज़ है हमारे पास टोटल अगर हम बात करते हैं, जब भी फंडामेंटल ड्यूटीज़ के बारे में पूछा जाएगा तो ये सबको पता होना चाहिए। ये पार्ट फोर्थ में आती हैं ए ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन में, पहली बात तो ये याद रखना, ठीक है। और अगर इसके बारे में कुछ और बात करें फंडामेंटल ड्यूटीज़ के बारे में, तो आज हमारे पास कितनी है, अलेवन फंडामेंटल ड्यूटीज़ हैं जो आर्टिकल किस में दी गई हैं, ये याद रखना है। आर्टिकल 51 ए के अंडर है, ये भी याद रखना। और एक बात याद रखना, जो टेन जो हमारे पास आ, हमारे पास कौन सी ड्यूटी थी, ड्यूटी नंबर टेन वो इंट्रोड्यूस हुई थी यहाँ पे फोर्टी सेकेंड अमेंडमेंट एक्ट के थ्रू। और जो अलेवेंथ थी हमारे पास वो एडिट हुई थी एटी सिक्स अमेंडमेंट के तहत, ठीक है। ये आपने याद रखना है। अलेवेंथ जो थी वो एटी सिक्स अमेंडमेंट के और टेंथ जो थी वो फोर्टी सेकंड अमेंडमेंट में के थ्रू हुई थी। कब हुई थी? 2002 में। ये बातें याद रखनी है, क्वेश्चन आने के चांसेस होते हैं यहाँ से। और अगर हम बात करें ये किससे इंस्पायर्ड हुए, तो इन्होंने लाया यूएसएसआर से, ठीक है, यूनियन ऑफ सोवियत। इसकी फुल फॉर्म क्या है? Union of, union of Soviet, ठीक है, सोशियलिस्ट, सोशियलिस्ट रिपब्लिक्स, इसकी ये फुल फॉर्म है, ये आपने याद रख लेना है। और 1976 में कांग्रेस पार्टी सेटअप उसने किया था किसको? सरदार स्वर्ण सिंह कमेटी को, कि वो रिकमेंडेशन बनाएगी फंडामेंटल ड्यूटीज़ के बारे में, और यही थी जो हमारे पास यहाँ पे इसका आंसर था, ठीक है। और कमेटी ने रिकमेंडेड किया था separate chapter on fundamental duties in the constitution, और Congress party accepted those recommendations, okay. और अगर इसकी बात करें हम तो कितनी है टोटल, आपको पता ही है यार, है उनके बारे में इतना बताने की वैसे ज़रूरत नहीं है। पहली जो है वो अबाइड बाय द कॉन्स्टिट्यूशन है, ठीक है। दूसरी है चेरिश एंड फॉलो वाली, ठीक है, चेरिश करना और फॉलो करना नोबल आइडल्स को। तीसरी uphold and protect the sovereignty, unity and integrity of India, defend करना कंट्री को एंड रेंडर नेशनल सर्विसेज, कुछ ऐसा है। प्रमोट हारमोनी करना है, क्या प्रमोट हारमोनी, ये ऐसे थोड़ा याद दिलाने के लिए बता रहा हूँ, ठीक है। और value and preserve rich heritage जो है कंट्री का, protect and improve natural environment को करना है, और डेवलप साइंटिफिक टेम्पर होना चाहिए, सेफ गार्ड पब्लिक प्रॉपर्टी होनी चाहिए, है ना। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट है हमारे पास फंडामेंटल ड्यूटीज़, और आपको ये थोड़ा पता भी है, पढ़ा है आपने। Which of the following articles of Indian Constitution guarantees equality before the law and equal protection law within the territory of India? कौन सा जो फंडामेंटल राइट है वो हमारे पास इक्वलिटी बिफोर लॉ और इक्वल प्रोटेक्शन ऑफ लॉ की बात करता है? 15, 14, 17, 18। तो इसकी बात करें, जब भी हम बात करते हैं तो ये किस में आता है? इक्वलिटी बिफोर लॉ, और ये हमारे पास आर्टिकल सबको पता है 14 में आता है, तो आपने आंसर सही चूज़ किया होगा, ठीक है। क्या है इसका आंसर? आर्टिकल 14। अब फंडामेंटल राइट्स के बारे में आप सबको पता ही है कितने हैं, तो ये इंपॉर्टेंट भी हैं, एग्जाम में यहाँ से क्वेश्चन आएगा तो आपका गलत नहीं होना चाहिए, ठीक है। फंडामेंटल जो हमारे पास राइट्स हैं वो गलत नहीं होने चाहिए, ये इंपॉर्टेंट हैं और ये एग्ज़ाम में आएंगे भी। और ये कहाँ से कहाँ तक हैं? आर्टिकल 12 से लेकर 35 तक है, ये बात याद रखना। और पार्ट कौन सा है? पार्ट थर्ड है, ये भी याद रख लेना, ठीक है। पार्ट थर्ड में आते हैं, इंपॉर्टेंट होंगे, इसमें गलती मत करना, ठीक है। और इसका आंसर क्या था? आर्टिकल जो मैंने अभी बताया आर्टिकल 14 था। बाकी ज़्यादा बताने की ज़रूरत नहीं है, आपको पता ही है। सबसे पहले हमारे पास राइट टू इक्वलिटी आता है, राइट टू फ्रीडम आता है, फिर हमारे पास राइट अगेंस्ट एक्सप्लॉयटेशन आता है, ठीक, फिर हमारे पास right of freedom of religion आता है, है ना। उसके बाद हमारे पास कल्चरल एजुकेशन राइट आते हैं और राइट टू कॉन्स्टिट्यूशनल रेमेडीज़, जिसे heart and soul of Indian constitution भी कहते हैं। Next question, which one of the following river originate at Amarkantak? कौन सा रिवर अमरकंटक में ओरिजिनेट होता है? ऑप्शन है महानदी, नर्मदा, ताप, तप, ताप्ती या फिर दामोदर। तो राइट आंसर क्या होगा? कौन सा रिवर ओरिजिनेट होता है अमरकंटक से है? इसके बारे में आपने बताना है कि कौन सा रिवर जो है वो अमरकंटक से ओरिजिनेट होता है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो इसका राइट आंसर आपने चूज़ कर लिया होगा। तो इसका राइट आंसर है Narmada river. Okay, option B इसका राइट आंसर है। और याद रखना कौन कौन से सिटीज़ से ये होकर गुजरता है, ये इंपॉर्टेंट है। एक जबलपुर याद रखना, और दूसरा और भी है वडोदरा भी याद रखना जो मेन है, ठीक है, वडोदरा। ये सिटीज़ की बात कर रहा हूँ, ऐसे भी क्वेश्चन आ जाते हैं। ओके, और उसके बारे में अगर हम बात करते हैं इसकी मौत, यानी इसका कहाँ पे आता है? अराबियन सी में। कहाँ पे? अराबियन सी में, ठीक है। गुल्फ ऑफ खंबत में, गुल्फ ऑफ खंबत में ये ड्रेन हो जाता है, gulf of Khambhat, K H A M B A T, ये भी पूछा जा सकता है। और इंपॉर्टेंट है इसके ऊपर ब्रिज, नर्मदा ब्रिज भी है, ठीक है, ये इंपॉर्टेंट होगा, ठीक है। लार्जेस्ट ट्राइब्यूटरी अगर आपसे कोई पूछ ले तो इसकी लार्जेस्ट ट्राइब्यूटरी कौन सी है नर्मदा की? तो तावा रिवर है। क्या है? तावा रिवर, ये भी याद रखना, ठीक है। और अगर कुछ आपसे और क्वेश्चन पूछ ले कि कौन सी स्टेट में ये फॉलो करता है, एमपी से, महाराष्ट्र से और गुजरात से, ठीक है। बिटवीन किसके ये जाता है? विंध्यान एंड सतपुरा रेंज, बड़ा इंपॉर्टेंट है, ये पूछा जाता है विंध्यान और सतपुरा रेंज के बीच में से कौन सा रिवर जाता है, तो ये हमारे पास नर्मदा रिवर है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, which are the following pair of waterfall river is not properly matched. पूछा गया है इनमें से कौन सा जो है वो वाटरफॉल जो है वो प्रॉपरली मैच हुए हैं, ठीक है, तो आपके सामने है, तो इसका क्या आंसर होगा बताएं ज़रा। तो जैसे हम बात करते हैं ना जोना, ये आ, हमारे पास सबसे पहला है जोन्हा, ये रहू पे रहू पे ऊपर है, दसोंग कांची के ऊपर है, हुंदरू जो है स्वर्णरेखा के ऊपर है, लेकिन लोध जो है ये बराकर के ऊपर नहीं है, ये रिवर बुरहा के ऊपर है। किसके ऊपर है? रिवर बुरहा के ऊपर है, ठीक है, याद रख लेना। और ये इंपॉर्टेंट होगा इसलिए भी कि ये क्वेश्चन पूछा जाता है, और ये one of the highest waterfall है और झारखंड में आता है, इंपॉर्टेंट होगा, बुरहा रिवर के ऊपर है और ये इंपॉर्टेंट है, ठीक है।
एक क्वेश्चन और पूछा जाता है कि जो हमारे पास बुद्धा वाटरफॉल है वो किस रिवर के ऊपर है? बुद्धा जो हमारे पास है तो ये भी बुरहा रिवर के ऊपर है। क्या? बुद्धा वाटरफॉल, याद रखना, बुद्धा वाटरफॉल कहाँ है? इसी के ऊपर है हमारे पास, बुरहा रिवर के ऊपर, ठीक है, बुरहा रिवर के ऊपर। अब मैंने इतनी डिटेल में पढ़ाने का मकसद यह है कि आपको चीज़ें क्लियर हो जाए। कुछ जो हमारे दोस्त हैं वो कह रहे थे कि आपको थोड़ा डिटेल में चीज़ें दिखानी चाहिए, पढ़ानी चाहिए, तो इसीलिए मैं तो सोच रहा था आपका टाइम बचे, लेकिन चलो ये भी ज़रूरी है, ठीक है। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन सी है। Next question, when was first census held in India? पहला सेंसस कब हेल्ड हुआ था इंडिया में? पहला सेंसस कब हेल्ड हुआ था? ऑप्शन आपके सामने है, तो आंसर दीजिएगा। तो यहाँ पे ऑप्शन है 1817, 1871, 1872, 1874। तो सबसे पहला सेंसस कब हुआ था? इंपॉर्टेंट है। तो आंसर इसका ऑप्शन सी है, आपने यही चूज़ किया होगा। और एक इंपॉर्टेंट बात है, ये कंडक्ट किया गया था अठारह में, लेकिन कौन रूल कर रहा था तब, ये पूछा जाता है। गवर्नर जनरल कौन था तब, ये पूछा जाता है, और पूछे जाने के चांसेस भी हैं। तो लॉर्ड मायो थे। कौन थे? लॉर्ड मायो। इंपॉर्टेंट होगा, याद रख लेना। और अगर पूछा जाए फर्स्ट जो सिंक्रोनस सेंसस था, यानी फर्स्ट सिंक्रोनस सेंसस जो था वो अंडर ब्रिटिश रूल हुआ था, वो फेब्रुवरी सेवनटीन अठारह सौ इक्यासी में हुआ था, यानी जो सक्सेसफुल हमारे पास हुआ था। और वो किसके थ्रू करवाया गया था? बाय डब्ल्यू सी प्लोवडेन के थ्रू करवाया गया था। ये नाम याद रख लेना, जो हमारे सेंसस कमिश्नर ऑफ इंडिया भी थे तब, ठीक है। कुछ ये इंपॉर्टेंट बातें थी, आपको ये याद रखनी है, ठीक है जी, और ये इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। Urban development ministry sign MOU with whom for special edition on Swachh Bharat mission. कि अर्बन डेवलपमेंट मिनिस्ट्री ने साइन किया है एमओयू किसके साथ, मतलब जो भारत मिशन है, स्वच्छ भारत मिशन, और किसके साथ? पंचतंत्रा, अमर चित्रा कथा या टिंकल डाइजेस्ट या साइंस रिपोर्टर। तो आंसर क्या होगा? ऐसे क्वेश्चन भी आ सकते हैं, तो आपके टॉपिक मेंशन है ये, तो याद रखना है। तो क्या होगा इसका आंसर? इसका आंसर ऑप्शन हमारे पास है बी। ओके, ऑप्शन बी इसका राइट आंसर है। जब भी आपसे कोई पूछ ले ऐसा क्वेश्चन तो ये याद रख लेना, ठीक है, ये याद रखना इंपॉर्टेंट होगा। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। Which one of the below is not an artificial lake? इनमें से कौन सी लेक आर्टिफिशियल नहीं है? Hussain Sagar, Kankaria lake, Agara lake, Hamirsar lake. तो राइट आंसर क्या होगा? ठीक है, ऑप्शन आपके सामने है, बताएं आंसर क्या होगा।
तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन सी, ठीक है। अगारा लेक जो है ये आर्टिफिशियल लेक नहीं है। और अगारा लेक अगर आपसे पूछा जाए कहाँ है तो कर्नाटका में है, ठीक है। अगारा लेक कहाँ है? कर्नाटका में है, इंपॉर्टेंट होगा, ठीक है, ये इंपॉर्टेंट होगा। एक क्वेश्चन और अगर आपसे मैं पूछूं कि हमारे पास जो बेंगलोर है ना, बेंगलोर की लेक्स तो आपने कभी सुना नहीं कि बेंगलोर की ना ही पढ़ी होंगी, तो बेंगलोर की एक लेक पूछा गया था लार्जेस्ट लेक कौन सी है, तो बेंगलोर की जो लार्जेस्ट लेक है ना वो याद रख लेना, उसका नाम है मदीवाला लेक। क्या? मदीवाला लेक, इंपॉर्टेंट होगा, याद रख लेना, ठीक है। और ये याद रखना अगारा लेक जो है एक नेचुरल लेक है, और जो हुसैन सागर है या फिर कंकारिया लेक है या हमीरसर है, ये सारी मैन मेड है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, which country has handed over the chairmanship of Wassenaar arrangement to India in 2023? Current affair का है, फ्रांस, जर्मनी, आयरलैंड, यूएसए। तो राइट आंसर क्या होगा, चूज़ कीजिएगा। तो इसका राइट आंसर है option C, Ireland. Okay, Ireland country has handed over the chairmanship of Wassenaar arrangement of India in 2023। Next question है हमारे पास, GST was implemented in India from. GST कब से इम्प्लीमेंट हुआ इंडिया में? बड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आपने बहुत बार इसको पढ़ चुके हो, तो क्या आंसर होगा? जीएसटी कब इम्प्लीमेंट हुआ था इंडिया में? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ऑप्शन आपके सामने फर्स्ट जनवरी 2017, फर्स्ट अप्रैल 2017, फर्स्ट मार्च 2017, फर्स्ट ऑफ जुलाई 2017। तो इसका राइट आंसर क्या है हमारे पास? फर्स्ट जुलाई 2017। ओके, तो अगर हम बात करते हैं फर्स्ट जुलाई 2017 से ये इम्प्लीमेंट हुआ था, और 100 और जो फर्स्ट अमेंडमेंट ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन थी इंडिया की, इंडिया गवर्नमेंट की, first July celebrated as GST day. GST day कब होता है? फर्स्ट जुलाई को, ये इंपॉर्टेंट है, याद रखना, ठीक है। और ये याद रखना जीएसटी ने बहुत सारे जो मल्टीपल टैक्स है उनको रिप्लेस्ड किया है सेंटर एंड स्टेट गवर्नमेंट के, ठीक, ये इंपॉर्टेंट होगा। लेकिन which country introduce GST first in India, ये इंपॉर्टेंट है कि कौन सा कंट्री है जिसने पहले जीएसटी इंट्रोड्यूस किया इंडिया में, तो वो फ्रांस है, ये बात याद रख लेना, ठीक है, इंपॉर्टेंट होगा। तो कुछ ऐसे क्वेश्चन भी होते हैं कि जो पूछे जाते हैं, और ये भी पूछा जा सकता है कि फर्स्ट जो कौन सा नेशन था जहाँ पे हमारे पास ये इम्प्लीमेंट हुआ, तो फ्रांस जो था वो पहला था जहाँ पे फर्स्ट नेशन था जिसमें जीएसटी इम्प्लीमेंट हुआ था, और वो 1954 में हुआ था। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, who is known as Samudragupta of Kashmir. ज़्यादा बात करनी नहीं इस क्वेश्चन के बारे में, आप बहुत बार पढ़ चुके हो। ललित आदित्य, अवंती वर्मन, दुर्ला वर्धना। तो राइट आंसर क्या है? ललित आदित्य, ऑप्शन ए आपने भी यही चूज़ किया होगा, ठीक है। तो ललित आदित्य जो है उन्होंने क्या किया था हमारे पास, ये हमारे पास जो है उनको कहा जाता है समुद्रा गुप्ता ऑफ कश्मीर। क्या कहा जाता है? समुद्रा गुप्ता ऑफ, समुद्रा गुप्ता ऑफ कश्मीर किसे कहा जाता है? ललित आदित्य मुक्ता पीडिया को याद रख लेना। Next question, Alamgir in the context of climate of J and K refers to wide spread winter rains, hot and dry summer wind, cool night mountain wind या चिल्ली विंड इन आटम। तो जो हमारे पास आलमगीर है context of climate of J and K में, ये क्या है? आपके सामने ऑप्शन, तो आंसर क्या होगा? इसका आंसर है हमारे पास option first, wide spread winter rains. Okay, next question है Indian India's international Kashmir saffron trade centre is located. जो हमारे पास है ये कहाँ पे लोकेटेड है? किश्तवाड़ में, श्रीनगर में, जम्मू में, पंपोर में। तो क्या आंसर होगा? ठीक है, बात कर रहा है ज़ैफ़रान की, तो कहाँ पे, यहाँ पे इसका सेंटर कहाँ पे है ये पूछा गया है। तो सबको पता है पंपोर में है। कहाँ पे है? पंपोर में है, याद रख लेना, Pampore is the right answer. ठीक है, जो हमारे पास ज़ैफ़रान है ये हमारे पास पंपोर में होता है और ये second largest saffron producing area है वर्ल्ड में। जम्मू कश्मीर की बात करें अगर हम जे एंड के की, तो ये किसने सेकंड नंबर पे आता है, याद रखना। और पहले पे ईरान है, ये भी याद रख लेना। ठीक है, ये इंपॉर्टेंट होता है, तो इसका क्वेश्चन पूछे जाने के बहुत ज़्यादा चांसेस होते हैं। ठीक है, और ज़ैफ़रान को कश्मीर में क्या कहते हैं, अगर लोकली बात करें तो ये भी पूछा जा सकता है, तो केसर हिंदी में कहते हैं, याद रखना। ज़ैफ़रान एक उर्दू वर्ड है, ज़ैफ़रान क्या है? उर्दू वर्ड है। और केसर क्या है? हिंदी वर्ड है, केसर हिंदी वर्ड है। लेकिन कश्मीरी में इसको कहते हैं कांग पोच। क्या? कांग पोश, याद रख लेना। ठीक है, और तमिल में क्या कहते हैं ये भी याद रखना, कुंगू, ये तो पूछा नहीं जाएगा लेकिन कोई पता नहीं होता, कुंगा मैपू, ये इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात कर लेते हैं। Where is Nagarhole national park? Nagarhole national park कहाँ है? ऑप्शन आपके सामने है, मध्य प्रदेश, कर्नाटका, उड़ीसा, असम। तो बताएँ नागरहोल, जो हमारे पास नागरहोल नेशनल पार्क है ये कहाँ पे है, इसकी बात कर रहे हैं हम। तो ये हमारे पास सबको पता है, नागरहोल जो है इसको राजीव गांधी नेशनल पार्क भी कहते हैं। क्या कहते हैं? राजीव गांधी नेशनल पार्क, याद रख लेना, पूछा जा सकता है। और ये एक टाइगर रिजर्व भी है under project tiger and project elephant. और ये होम है बंगाल टाइगर का, ये भी याद रख लेना, ओके, इंपॉर्टेंट होगा। तो अगर हम बात करें तो ये फेमस किसके लिए है? अभी मैंने आपको बताया जो हमारे पास टाइगर वगैरह है लार्ज मैमल्स के लिए है, लेकिन आपको बताना है ये है कहाँ पे, नागरहोल है कहाँ पे। तो नागरहोल कर्नाटका में है। कहाँ पे है? कर्नाटका में, याद रखना कर्नाटका में। Option B is the right answer. Next question की बात करें, where is Pachmarhi biosphere reserve located? Pachmarhi जो बायोस्फीयर रिजर्व है ये कहाँ पे है? Pachmarhi biosphere reserve, Pachmarhi biosphere reserve कहाँ है? ऑप्शन आपके सामने अरुणाचल प्रदेश, हिमाचल प्रदेश या फिर मध्य प्रदेश या फिर आंध्र प्रदेश। तो आंसर क्या होगा? आपके सामने ऑप्शन दिए गए हैं। पंचमढ़ी बायोस्फीयर पूछा गया है, याद रखना, ठीक है। तो पंचमढ़ी बायोस्फीयर रिजर्व जो है ये सबको पता है, ये मध्य प्रदेश में है। कहाँ पे है ये? हमारे पास जो है, ये हमारे पास कहाँ पे है जी? ये हमारे पास मध्य प्रदेश में है। इंपॉर्टेंट होगा और पूछे जाने के भी चांसेस है। अच्छा, एक चीज़ पूछी जाती है, कौन सा रिवर यहाँ से फ्लो करता है? तो वो हमारे पास दूधी रिवर है। कौन सा? D U D H I, Dudhi river, याद रख लेना, इंपॉर्टेंट होगा। ओके, तो पंचमढ़ी के बारे में आपने बातें याद रखनी है, कहाँ पे है ये इंपॉर्टेंट होगा। ओके, एक बात याद रखना, जो ये है हमारे पास पंचमढ़ी रिजर्व, ये कंसिस्ट करता है, इसके अंदर एक नेशनल पार्क है, वन नेशनल पार्क भी है इसके अंदर, उसे नेम्ड सतपुरा कहा जाता है, and to wild life sanctuary हैं जिन्हें बोरी कहा जाता है। बड़ा इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं ये दो, याद रखना। दो वाइल्ड लाइफ सेंचुरी उन्हें बोरी कहा जाता है और वन नेशनल पार्क है जिसे सतपुरा कहा जाता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। Largest public sector bank India का कौन सा है? बैंक ऑफ बड़ौदा। ऑप्शन के सामने क्या होगा? जो ऑप्शन है इनके अकॉर्डिंग हमारे पास सेंट्रल बैंक ऑफ इंडिया होगा, स्टेट बैंक ऑफ इंडिया होगा, तो क्या है आंसर? तो अगर हम बात करें largest public sector bank India में, इन ऑप्शन के according State Bank of India है, तो option D is the right answer. Next question, dash canal built by King Lalitaditya is the oldest canal in Kashmir. Sambal, Martand, Noor, Lal Kul. तो जो हमारे पास ललित आदित्य ने कनाल बनाई है उनमें से कौन सी हमारे पास यहाँ पे ओल्डेस्ट कनाल है? तो वो मरतंदा, option two is the right answer, आपने यही चूज़ किया होगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, which of the following sea port is near to Rourkela steel plant. Rourkela steel plant के पास कौन सा सी पोर्ट है? हल्दिया, विशाखापट्टनम, कंडला, प्रदीप। तो प्रदीप जो है ये है, या कंडला है, या विशाखापट्टनम है, या हल्दिया है, तो क्या आंसर होगा? जल्दी से बताएं क्या आंसर होगा। इसका राइट आंसर क्या है हमारे पास? इसका राइट आंसर है हमारे पास प्रदीप। ओके, ऑप्शन डी इसका राइट आंसर है, याद रख लेना। प्रदीप जो हमारे पास पोर्ट आता है, सी पोर्ट, ये हमारे पास क्या है, इसके नियरेस्ट है रुड़कीला स्टील प्लांट के। ओके, ये याद रख लेना। और प्रदीप कहाँ पे आता है? उड़ीसा में आता है, अगर पूछा गया तो याद रख लेना। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, till now the preamble of constitution of India has been amend for how many times. Preamble को कितनी बार आज तक चेंज किया गया है? ऑप्शन आपके सामने है, ठीक है, ऑप्शन आपके सामने है। तो ये पूछा गया है कि बताएं कितनी बार चेंज किया गया है। नेवर, वंस, ट्वाइस, थ्राइस, क्या होगा? ठीक है, ऑप्शन क्या है हमारे पास? नेवर, वंस, ट्वाइस, थ्राइस। तो क्या आंसर होगा? तो ये याद रखना, preamble has been amended only once so far in 1976, ठीक है। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर है। और कब किया गया था? 1976 में। और किसके थ्रू? फोर्टी सेकेंड अमेंडमेंट एक्ट के थ्रू। और which added three new word, उसमें तीन नए वर्ड आए थे। वो कौन कौन से आए थे सबको पता होना चाहिए, याद रखना। S S I, S S I यानी सोशलिस्ट, एक चीज़ ये याद रखना, सेकुलर, ओके, और इंटीग्रिटी, एस एस आई याद रखना, तीन ये वर्ड ऐड हुए थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, which of the following passes lies in Sutlej valley. कौन सा पास जो है वो सुतलज वैली में लाई करता है? नथुला पास, जेलिपला, शिपकीला या शीरा बथंगा। तो सुतलज वैली के पास कौन सा पास लाई करता है? पास पूछा गया है, तो इसका राइट आंसर क्या होगा? इसका राइट आंसर है हमारे पास शिपकीला। ओके, शिपकीला जो है वो पास लाई करता है सुतलज वैली के पास। इंपॉर्टेंट होगा, ऐसे क्वेश्चन आते हैं एग्जाम में और ये इंपॉर्टेंट हो सकता है। और शिपकीला पास लोकेटेड कहाँ पे करता है? ये हमारे पास किन्नौर डिस्ट्रिक्ट में करता है, किन्नौर डिस्ट्रिक्ट, ठीक है, जो हिमाचल प्रदेश का है, किन्नौर डिस्ट्रिक्ट हिमाचल प्रदेश। ये इंपॉर्टेंट होगा इंडिया चाइना बॉर्डर पे। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, which state adopt resolution using the centre to implement the Sethu Samudram project. Sethu Samudram project पे ये क्वेश्चन है, तो किस स्टेट से रिलेटेड है? केरला, तमिलनाडु, कर्नाटका, उड़ीसा। क्या होगा आंसर इसका? जल्दी से चूज करें, इसका आंसर क्या होगा। तो जब हम सेतु समुद्रम प्रोजेक्ट की बात करते हैं तो ये हमारे पास किसके साथ रिलेट करता है? ये पहले तो ये एक शिपिंग कनाल प्रोजेक्ट है, ये आपने बात याद रखनी है। क्या है? शिपिंग कैनाल प्रोजेक्ट, ओके। फिर एक बात ये याद रखनी है आपने कि ये क्रिएट करता है एक शिपिंग रूट किसके बीच में? स्ट्रेट, जो स्ट्रेट कौन सा है? बिटवीन इंडिया एंड श्रीलंका के बीच में, बिटवीन इंडिया एंड श्रीलंका, याद रख लेना, इंपॉर्टेंट होगा, ठीक। लेकिन यहाँ तो क्या पूछा गया है? यहाँ पे पूछा गया है कि स्टेट में है, तो ये हमारे पास तमिलनाडु से रिलेट करता है। 2005 में ये ला, लाया गया था, इम्प्लीमेंट किया गया था, याद रखना। Next question, the Hafiz Nagma dance was introduce in Kashmir by, ये किसने इंट्रोड्यूस किया था? Mughals, Chaks, Turks, Afghans. Hafiz Nagma dance was introduce in Kashmir by Mughals, option A इसका राइट आंसर था, आपने भी यही दिया होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which musical instrument was introduce by Zainul Abidin from Turkestan. कौन सा म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट जैनुल आबिदीन ने इंट्रोड्यूस किया था जो तुर्किस्तान से था? संतूर, रबाब, तुम्बरकारी, शरण। तो हमारे पास इसका राइट आंसर क्या है? ऑप्शन आपके सामने है, बताएं।
तो इसका राइट आंसर है हमारे पास रबाब। ओके, ऑप्शन बी इसका राइट आंसर है। ये याद रखना, ये पैदा हुए थे ज़ैनुल आबिदीन उन्नीस तेरह सौ पचानवे में, ठीक है, श्रीनगर में, और five April nine fourteen forty seventy में ये इनकी डेथ हो गई थी। श्रीनगर में इनका जो है टॉम्ब है। और अगर हम बात करते हैं इम्पॉर्टेंट कुछ और, तो हमारे पास ज़ैनुल आबिदीन की जब बात की जाती है, ये ग्रेट रूलर थे कश्मीर के, ठीक है। और अगर हम बात करें कुछ तो peace, prosperity and benevolent rule इनका जाना जाता है, ठीक है। और इन्हें अकबर ऑफ कश्मीर भी कहा जाता है। क्या कहा जाता है? अकबर ऑफ कश्मीर, ये याद रख लेना, अकबर ऑफ कश्मीर ज़ैनुल आबिदीन को कहा जाता है। कुछ और बातें अगर करें तो ये हमारे पास इनका जो हमारे पास एडमिनिस्ट्रेटिव जो था वो कैसे था, और ये याद रखना, ये चीज़ें पढ़ लेना, जो हमारे पास एडमिनिस्ट्रेशन सिस्टम इनका कैसा था। और फिर याद रख लेना फर्स्ट लीडर ऑफ कश्मीर जो थे वो हमारे पास कौन थे, ये गुलाब सिंह, वो जो चीज़ें मैंने पढ़ाई थी। कुछ और चीज़ें अगर याद रखनी है तो ग्रेटेस्ट रूलर ऑफ कश्मीर कौन था, ये याद सुल्तान ज़ैनुल आबिदीन को ही कहा जाता है ग्रेटेस्ट रूलर, ठीक है, इनको ही ग्रेटेस्ट रूलर ऑफ कश्मीर कहा जाता है। और बड शाह ऑफ कश्मीर किसे कहा जाता है? सुल्तान ज़ैनुल आबिदीन को बड शाह भी कहा जाता है। क्या कहा जाता है? बड शाह, ठीक है, बादशाह। और अगर हम बात करते हैं तो इनको ये भी इम्पॉर्टेंट होगा कि हमारे पास ज़ैनुल आबिदीन जो हैं इन्होंने और भी बहुत सारी चीज़ें लाई, जैसे कि शॉल, कारपेट, जो ऐसी चीज़ें होती हैं उनमें भी इनका एक बहुत बड़ा रोल रहा। और economy of Jammu and Kashmir की अगर हम बात करें, ख़ासकर कश्मीर की, उसमें भी इनका बहुत बड़ा रोल रहा। ओके, आज की ये वीडियो थी, इसमें हमने 24 क्वेश्चन लिए थे। होप आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। तो वीडियो अच्छी लगी है तो चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक कर देना। आज की वीडियो के लिए इतने रखते हैं। Take care of yourself.